SUBSCRIBE करें HindiNews चैनल को और सबसे पहले न्यूज़ पाने के लिए घंटे को ज़रूर दबाएं। ये बिल्कुल फ्री है।
बेहद पॉपुलर ऑटोमोबाइल कंपनी होंडा जल्द ही अब इलेक्ट्रिक कार बनाने के क्षेत्र में कदम रखने जा रही है। अब तक कंपनी ने कई गाड़ियां और मॉडल्स launch किए, लेकिन अब कंपनी बिल्कुल नया और अलग बीट की कार launch करने की तैयारी में है। आपको बता दें कि ये होंडा की पहली इलेक्ट्रिक कार होगी जिसे कंपनी के डेडिकेटेड इलेक्ट्रिक व्हीकल प्लेटफॉर्म पर तैयार किया गया है। होंडा ने इस कॉम्पैक्ट इलेक्ट्रिक कार के प्लेटफॉर्म के बारे में जानकारी दी है, जिससे इसके मोटर और रेंज और चार्जिंग समेत काफ़ी डिटेल सामने आई है। होंडा ई के प्लेटफॉर्म को शहरों के हिसाब से डेवलप्ड किया गया है। कार के बेहतर बैलेंस के लिए इसका वेट डिस्ट्रीब्यूशन फिफ्टी फिफ्टी के रेशियो में रखा गया है और बैटरियों को कार के फ्लोर के नीचे दिया गया है। होंडा ई में सभी चारों व्हील्स पर अलग अलग सस्पेंशन दिए गए हैं। वज़न कम रखने के लिए सस्पेंशन के कंपोनेंट्स हल्के एल्यूमिनियम के बनाए गए हैं। इलेक्ट्रिक कार का चार्जिंग पोर्ट बोनट में है। इसके साथ ही एक ग्लास पैनल दिया गया है जो बैटरी की चार्जिंग स्थिति बताता है। होंडा की इस नई इलेक्ट्रिक कार में वाटर कूल्ड पैंतीस सौ पाँच किलोवाट का बैटरी पैक दिया गया है। कंपनी ने दावा किया है कि एक बार फुल चार्ज करने पर यह कार दो सौ किलोमीटर की रेंज तय कर सकती है। इसमें रैपिड चार्ज के जरिए अस्सी परसेंट बैटरी तक तीस मिनट में चार्ज हो सकती है। होंडा ई को इस साल के अंत तक अंतर्राष्ट्रीय बाजार में launch कर दिया जाएगा। इस इलेक्ट्रिक कार की डिलीवरी साल दो हज़ार बीस की शुरुआत में हो जाएगी। इसे भारत में और यू के, जर्मनी, फ्रांस में जल्द ही launch किया जाएगा और इसकी बुकिंग अभी से शुरू कर दी है। तो तैयार हो जाए जल्द होंडा के इस नई इलेक्ट्रिक कार में सवारी करने के लिए। तो दोस्तों, हमें कमेंट बॉक्स में बताएं आपको ये होंडा की इलेक्ट्रिक कार कैसी लगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक कर देना और ऐसी और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल HindiNews को SUBSCRIBE करें। और इस वीडियो तो आज के वीडियो का टारगेट रखते हैं हम सात सौ लाइक का, तो जल्द से जल्द सात सौ लाइक के टारगेट को पूरा कर दीजिए। आपका एक लाइक मेरी बहुत हेल्प करता है। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, और जितना हो सके इस वीडियो को आम आदमी के लिए शेयर करें। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।